पीएसएल और आईपीएल ये दोनों सबसे बड़ी लीग, क्रिकेट लीग मानी जाती है। आईपीएल के सामने पीएसएल बिल्कुल भी नहीं ठहरता, ऐसा हिंदुस्तानी फैंस कहते हैं। पाकिस्तानी फैंस ये कहते हैं कि अविनाश भाई पीएसएल में ना क्वालिटी है, क्वालिटी के मामले में पीएसएल आईपीएल से ज्यादा बेहतर है और क्वांटिटी के मामले में आईपीएल पीएसएल से ज्यादा बेहतर है। ये डिबेट अक्सर जो है ना ये होता रहता है और ये होते रहना भी चाहिए। हालांकि डिबेट बनता नहीं है। एक चीज मैं आपको बताता हूं हुआ क्या है, उसके बाद मैं आगे वीडियो पे जाऊंगा, आगे मैं आपको बताऊंगा ब्रांड वैल्यू दोनों फ्रेंचाइज लीग की। दरअसल पीएसएल में ना ड्राफ्ट सिस्टम होता है और आईपीएल में ऑक्शन सिस्टम होता है। ऑक्शन में बोलियां लगाई जाती है और पीएसएल में एक कैटेगरी होता है, ड्राफ्ट होता है, प्लेटिनम, डायमंड, गोल्ड कैटेगरी होता है ना, सिल्वर कैटेगरी होता है, ये तमाम कैटेगरियां होती है और उसमें पैसा बांधा हुआ है कि प्लेटिनम कैटेगरी वालों को इतने से इतने ही पैसे मिलेंगे। जैसे प्लेटिनम कैटेगरी वालों को मिलते हैं एक लाख तीस हजार से एक लाख सत्तर हजार डॉलर तक, ठीक है, अगर आप प्लेटिनम कैटेगरी में खेल रहे हैं। और प्लेटिनम कैटेगरी पीएसएल में सबसे हाई कैटेगरी होता है। उसको अगर नॉर्मली अगर आप देखा जाए, उसको आप कन्वर्ट करेंगे ना, तो जो प्लेटिनम कैटेगरी वाले रहते हैं उनको मिलता है तकरीबन वही 1.41 करोड़ इंडियन करेंसी के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। अब आईपीएल में क्या है, आईपीएल में जो सैलरी मिलती है वो है चौबीस करोड़ पचहत्तर लाख, चौबीस करोड़ पचहत्तर लाख मिचेल स्टार्क हाईएस्ट सैलरी है। बीस करोड़ और समथिंग कुछ पचहत्तर लाख या पचास लाख तो पैट कमिंस को भी मिले हैं। तो ये आईपीएल में हर साल बोलियां लगती है, अब कौन प्लेयर कितना किसको मिलेगा ये उसकी किस्मत पर भी है। और कई दफा ऐसा होता है कि कोई बड़ा खिलाड़ी है तो उस पर ज्यादा बोलियां लग भी जाती है, ठीक है। लेकिन एक मामले में पीएसएल को दाद देनी पड़ेगी कि देखो यार पीएसएल में क्या है ना, पीएसएल में 25 करोड़ की आवाम है पाकिस्तान की, और वहां पे अगर आपका ब्रांड वैल्यू, अगर आपकी ब्रांड वैल्यू 5 बिलियन हो जाती है ना, तो ये दाद देनी पड़ेगी। हमारे यहां पे पॉपुलेशन आपको पता है एक अरब पचास करोड़ के आसपास में है, ठीक है। अब हमारे यहां की जो ब्रांड वैल्यू है, जो आईपीएल की ब्रांड वैल्यू है, वो है 10.7 बिलियन डॉलर, 10.7 बिलियन डॉलर, और ये तकरीबन हो जाता है इंडियन करेंसी में अट्ठासी हजार करोड़, मतलब 88,000 करोड़ आईपीएल की ब्रांड वैल्यू है। और पीएसएल की ब्रांड वैल्यू इसका जो है ना वो मैं आपको बता रहा हूं, पीएसएल की ब्रांड वैल्यू लगभग में इंडियन करेंसी में वो हो जाता है सत्ताईस सौ करोड़, अट्ठासी हजार करोड़, सत्ताईस सौ करोड़। मेजर डिफरेंस है, बहुत ज्यादा डिफरेंस है, बहुत ज्यादा डिफरेंस है। हालांकि एक आया था, एस्टिमेट आया था, जो अभी हाल में जो मीडिया राइट्स बेचे गए हैं पीएसएल के 2024-2025 को लेके, वो है 6.3 बिलियन डॉलर।
6.3 बिलियन डॉलर, ये तकरीबन होता है बावन हजार करोड़, बावन हजार करोड़। 2017 में आईपीएल का जो ग्लोबल मीडिया राइट्स जो बेचा गया था वो था 2.55 बिलियन डॉलर, तकरीबन 17,000 करोड़ का बेचा गया था। और इसके बाद जो है फॉर उस टाइम, उस टाइम की मैं बात बता रहा हूं, उस टाइम जो है पीएसएल की ब्रांड वैल्यू इतनी ज्यादा नहीं थी, वो 36 मिलियन डॉलर के आसपास में थी, जो तकरीबन 300 करोड़ के आसपास में हो जाता है। फॉर द नेक्स्ट 3 इयर्स के लिए बेचा गया था, 2019 तक का यह आंकड़ा। लेकिन पीएसएल की ब्रांड वैल्यू अब बहुत ज्यादा आगे बढ़ी है। 2024 और 2025 का जो इसका जो मीडिया राइट्स बेचा गया है वो 6.3 बिलियन के आसपास में है, जो कि बावन हजार करोड़ होता है इंडियन करेंसी में। इसका मतलब है, जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि पीएसएल साल दर साल, साल दर साल आगे ही बढ़ता रहा है और 25 करोड़ की आवाम और बावन हजार करोड़ का भाई ये बहुत ज्यादा होता है। और ये मीडिया राइट्स जो है ना जबरदस्त तरीके से बेचा गया नेक्स्ट 5 इयर्स के लिए, 2022 से लेकर 2027 तक का 6.2 बिलियन, 6.2 बिलियन के आसपास में ये बेचा गया था। भाई अच्छा खासा जो है ना ये मीडिया राइट्स अब पीएसएल का भी हो गया है और ब्रांड वैल्यू अच्छा खासा बन गया है। 6.2 बिलियन जो ये मीडिया राइट्स बेचा गया ये कम नहीं है, बहुत ज्यादा हो जाता है। इक्यावन बावन हजार करोड़ आप समझो, वो भी इंडियन करेंसी में, पाकिस्तानी करेंसी में तो और भी ज्यादा हो जाएगा। ये चीज है। अब इसमें क्या है कि आईपीएल और पीएसएल में बहुत सारे लोग बोलते रहते हैं कि भाई आ, आ, दोनों की प्राइज मनी, प्राइज मनी में बहुत ज्यादा डिफरेंस है। 2020 में मुंबई इंडियंस जीता तो 20 करोड़ मिला था और 2020 में कराची किंग्स ने जीता तो 3.5 करोड़ मिले थे, ठीक है, ट्रॉफी जीतने पे। और अभी भी जो भी टीम आईपीएल जीत लेती है, ट्रॉफी जीतती है, उसको मिलते हैं 20 करोड़। 2021 में चेन्नई को मिला 20 करोड़, मुल्तान सुल्तान को मिला 3.5 करोड़, 2022 में गुजरात टाइटंस को मिला 20 करोड़, लाहौर कलंदर्स को मिला 3.5 करोड़, 2023 में चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता 20 करोड़ प्राइज मनी इसको मिला और लाहौर कलंदर्स को मिला 3.5 करोड़, 3.5 करोड़ मिला था। लेकिन अभी का जो ब्रांड वैल्यू अगर देखा जाए तो आईपीएल का तो ज्यादा है ही, लेकिन जो ये 6.2 बिलियन में जो ये ब्रांड वैल्यू अभी बना है इनका, जो पीएसएल का बना है, ये अच्छा खासा, इसका मतलब है कि आप इंप्रूव कर रहे हो, इंप्रूव कर रहे हो। और ये आंकड़े आए थे लास्ट मंथ ही आए थे, तब मैंने वीडियो नहीं बनाया था, बट मैंने सोचा कि चलो अब पीएसएल को लेके क्रेज चल रहा है और बातें आगे हो रही है, सुर्खियां में आ रही है पीएसएल एंड ऑल, तो मैंने सोचा इस पर वीडियो बनाया जाए। तो अच्छा खासा इसका भी जो है अब ब्रांड वैल्यू हो चुका है। और देखते हैं बात बाकी क्वालिटी क्वांटिटी ये मैं आप लोगों पे छोड़ता हूं कि किसकी क्वालिटी ज्यादा बेहतर, क्योंकि ये ना माउथ टू माउथ ना डिफर करता है। मैं बोल दूंगा कि आईपीएल बढ़िया है, आप बोलेंगे पीएसएल बढ़िया है, कोई और बोलेगा आईपीएल बढ़िया है, कोई और बोलेगा पीएसएल बढ़िया है। तो ये चॉइसेस पे है। बात बाकी भाई मुझे मजा तो दोनों में ही आता है। मैं आईपीएल भी देखता हूँ, पीएसएल भी देखता हूँ और दोनों में जबरदस्त तरीके से जो है ना अच्छे अच्छे मुकाबले हमें देखने को मिलते हैं। और एज ए क्रिकेट फैन के तौर पे, एज ए यूट्यूबर के तौर पे, एज ए जर्नलिस्ट के तौर पे भाई मजा तो दोनों में है और जिसमें मजा आ जाए वो काफी है। अपना टाइम अच्छा गुजरता है, मैचेस होते हैं, जबरदस्त मुकाबले होते हैं, सपोर्ट करते हैं और अच्छा वक्त भी गुजरता है, अच्छे खासे व्यूज भी आ जाते हैं। धन्यवाद। आप बाद में कि आप लोगों पे मैं छोड़ता हूं कि आप कौन सी लीग को देखना चाहेंगे, बट एक चीज जो मैंने बार बार इस वीडियो में कहा है कि पीएसएल दर साल दर साल जो है ना वो आगे बढ़ता जा रहा है और पीएसएल इस समय आईपीएल, डब्ल्यूपीएल के बाद पीएसएल का नाम आता है। इसके बाद ही ये BBL, CPL, LPL, DPL, BBL जितना भी लीग है ना इसके बाद ही आता है। तो पीएसएल की अच्छी खासी जो है ना अब ऑडियंस हो गई है। इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।